हेलो बहनों एवं भाइयों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर आए हैं, desi dahi vada. दोस्तों चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। desi dahi vada बनाने के लिए दोस्तों हमने एक कटोरी काले उड़द की दाल ली थी और इसको हमने रात में पानी में भिगो दिया था। ये अच्छे से फूल गई थी। सुबह हमने इसके छिक्कल रगड़ रगड़ करके साफ कर लिए हैं। ये देखिए इस तरीके से। अब दोस्तों इसको हम सिल पर पीस लेंगे। सिलबट्टे पे पीसेंगे तो दरदरा पिसती है और बढ़िया दही बड़े स्वादिष्ट लगते हैं। मिक्सी में नहीं पीसते इसको। ये देखिए हमने पीस लिया है सिलबट्टे पे, थोड़ा सा मोटा रखा है इसको। ये पेस्ट तैयार कर लिया है। इसमें हम स्वादानुसार नमक डालेंगे। थोड़ी सी दोस्तों इसमें हम हींग डालेंगे। थोड़ी सी हमने इसमें हींग डाल ली है और दो हरी मिर्च काट करके डाल ली है। अब इसको हम मिक्स करेंगे, इसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको थोड़ा सा एक दो मिनट तक फेंटेंगे, क्योंकि इसकी फेंटने की फेंटाई बहुत ज़रूरी होती है, तभी दही बड़े फूलेंगे, नहीं तो फिर फूलते नहीं। ये देखिए इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और कटा हुआ धनिया थोड़ा सा दोस्तों वो डाल देंगे इसमें और इसको जो है हम मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये मिक्स हो जाएगा तो एक कटोरे बाउल में पानी लेंगे और थोड़ा सा इसका टुकड़ा डाल करके इसमें डालेंगे। अगर पानी में वो तैरने लगे तो समझ लीजिए ये पीठी, ये मतलब मेरा पेस्ट बहुत अच्छा तैयार हुआ। ये देखिए टेस्ट करेंगे इसमें। ये देखिए हमने डाला, पानी में ये तैरने लगा। ये इसकी पहचान है। अगर अच्छी फिटा नहीं है तो ये नीचे बैठ जाएगा। ये ज़रूर चेक कर लें। गैस दोस्तों ऑन की है, कढ़ाई रखेंगे और इसमें जो है हम मस्टर्ड ऑयल में हम इनको फ्राई करेंगे। डीप फ्राई करेंगे मस्टर्ड ऑयल में, सरसों के तेल में दोस्तों करेंगे। आप चाहें तो रिफाइंड देसी घी या कोई और तेल इस्तेमाल करते हो खाने वाला तो उसमें आप कर सकते हैं। और पानी एक बार उसमें भगोने में लेंगे और पानी का सपोर्ट लेकर के, ताकि ये हाथ में चिपके नहीं पेस्ट, इसका सपोर्ट ले करके और इस तरीके से देखिए दोस्तों, इस तरीके से हल्के हाथ से इसको ऐसे पलट पलट के इसको बनाएंगे। और इसमें एक बीच में बड़े में छेद किया जाता है ताकि ये फूले। इस तरीके से तेल में डालेंगे इसको और ये जो है जब इसका छेद कर देते हैं तो एयर पास रहती है और ये जो है अच्छा सा फूलता है बड़ा। ये स्टाइल है, इस तरीके से बनाते हैं। ये देखिए इसमें हम सब बना बना के ऐसे डालते जाएंगे और गैस की फ्लेम थोड़ा कम कर देंगे क्योंकि तेल हमारा गर्म हो जाता है। जब गर्म हो जाएगा तभी इसमें डालेंगे। ये देखिए
ठंडा हो गया।
इस तरीके से सारे दही बड़े ये बनाएंगे बड़े पहले। अच्छे से इनकी सिकाई कर लेंगे, बढ़िया से गोल्डन ब्राउन देखिए अभी पकाएंगे हम इनको। आप बस देखते रहिए, बहुत बढ़िया बनने वाले हैं दही बड़े। गैस की फ्लेम कम ही रखनी है दोस्तों, तेज़ नहीं करना है। ये देखिए इस तरीके से बहुत ही आसानी से प्यार से बनाने हैं, बहुत ही बढ़िया बनेंगे ये। इस तरीके से सारे इसमें डाल लेंगे। अब इनको पकाएंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। पलट पलट करके इनको सेक लेंगे अच्छे से। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तभी निकालेंगे। देखिए दोस्तों बहुत अच्छे दही बड़े पके हैं। इनको आप ऐसे भी बगैर दही बड़े के ऐसे भी खा सकते हैं। बढ़िया से धनिया टमाटर की या चटनी बाटी है लहसुन वहसुन की, और उसके साथ आप खाइए, ऐसे बहुत ही टेस्टी लगेंगे दोस्तों। नाश्ते के लिए तो ये बहुत बढ़िया हैं, बहुत अच्छे हैं। सर्दियों में तो इनका आनंद ही क्या कहने, बहुत बढ़िया लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं दही बड़े सर्दियों में अगर आप बनाएं। वैसे तो इसको पूरे साल खाया जाता है बना करके। ये देखिए दोस्तों हमने सारे दही बड़े बना लिए हैं, बहुत अच्छे पके हुए हैं, बढ़िया गोल्डन ब्राउन पके हैं ये। अब इनको थोड़ा सा थोड़ी देर के लिए दोस्तों ठंडा होने देंगे। ये जब थोड़ा सा 10 मिनट बाद ठंडे हो जाएंगे तब हम इनको दही बड़े में डालेंगे। ये देखिए दोस्तों बहुत अच्छा बड़ा पका हुआ है ये। ये देखिए दोस्तों हम हमारा ये मट्ठा जो है, ये मट्ठा है, दही नहीं है। मट्ठे में हम डालेंगे। गांव का मट्ठा है दोस्तों, लाल पका हुआ है बिल्कुल, बहुत अच्छा मट्ठा है। ये मट्ठा है, मट्ठे में डाल डाल रहे हैं ये हम। आप दही बड़े बोले जाते हैं लेकिन ये मट्ठे में हम डाल रहे हैं, और मट्ठे में ही डाल के खाने चाहिए, ना कि दही में। लेकिन बोलचाल की भाषा में इन्हें दही बड़े ही बोलते हैं या dahi bhalla बोलते हैं। और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनेंगे, बहुत ही अच्छे बनेंगे। अभी देखते जाइए दोस्तों इसका प्रोसेस, जो हमारा देसी तरीका है बनाने का, ये बहुत अच्छा तरीका है। अब ये हम इनको 3-4 घंटे के लिए जो है इनको हम भिगो के रख देंगे इसी मट्ठे में। और इसके इसमें तड़का दोस्तों एक मारेंगे हम, हल्का सा तड़का मारेंगे जीरे का और हींग का। ज़बरदस्त तड़का लगने वाला है। देखिए जीरा और हींग का मैंने तैयार कर लिया है।
और इसमें हम ये डाल देंगे। थोड़ा सा इसको चलाएंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से दोस्तों, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसमें थोड़े से सूखे मसाले हम डालेंगे। थोड़ा सा इसमें दोस्तों काला नमक डालेंगे, ब्लैक साल्ट, हम ब्लैक साल्ट इसमें डालेंगे थोड़ा सा। और इसमें थोड़ा सा चाट मसाला हम डालेंगे, थोड़ा सा चाट मसाला। और थोड़ा सा मेरे पास कुटा मिर्च रहता है, वो भी हम इसमें हल्का सा डाल देंगे। थोड़ा सा गरम मसाला इसमें डालेंगे। ये देखिए मिर्च हमने डाल दिया है खड़ा वाला, और थोड़ा सा धनिया डालेंगे। ये सब डाल करके और इसको दोस्तों मिक्स कर देंगे, चला देंगे। <clears throat> सारे जो है इस मिक्स कर देंगे ताकि मसाला, ये देखिए मैंने चला दिया है और ये सब पूरे मट्ठे में दही में जो है मसाला मिक्स हो गया है। अब इनको तीन चार घंटे के लिए जो है हम साइड में रख देंगे, फूलने देंगे इसी मट्ठे में, बहुत बढ़िया बनेंगे। उसके बाद सर्व करेंगे। दोस्तों चार घंटे हो गए हैं, ये देखिए मैं सर्व कर रहा हूँ खाने के लिए इस तरीके से। ये देखिए मेरे पास चटनी भी है इमली की, बहुत ही ज़बरदस्त चटनी है, ये हमने बनाई थी। इस पर थोड़ा सा गरम मसाला और चाट मसाला डालेंगे एक एक चुटकी, थोड़ा सा लाल मिर्च खड़ा डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया डाल देंगे कटा हुआ। ये देखिए दोस्तों तैयार हो गया है बाउल खाने के लिए। अगर साथियों हमारा बनाने का तरीका पसंद आया हो तो कृपया मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और पूरा वीडियो देखने के लिए साथियों बहुत बहुत धन्यवाद।